श्री माता वैष्णो देवी के भक्तों के लिए एक बहुत ही अच्छी खबर है और ख़ास करके उन लोगों के लिए है, उन भक्तों के लिए है जो अविवाहित है और ये चाहते हैं कि उनका विवाह या यूँ कहें कि विवाह की रस्में माता रानी के भवन में संपन्न हो। तो ऐसे श्रद्धालुओं के लिए, ऐसे भक्तों के लिए अच्छी खबर ये है कि डीसी रियासी विशेषपाल महाजन ने जो सीईओ श्राइन बोर्ड हैं अंशुल गर्ग, उन्हें एक खत लिखा है और खत में ये कहा है कि श्राइन बोर्ड की ओर से ऐसी व्यवस्थाएं जल्द शुरू की जाए जिसमें कि लोगों को माता के भवन में ही शादी की रस्में पूर्ण करने की तमाम सुविधाएं उपलब्ध हों। विशेषपाल महाजन ने अपने इस खत में ये लिखा है कि माता के भवन में विशेष इंतजामात हों ताकि जिनकी शादी हो उनके 20 से 25 लोगों को वहाँ पर रुकने के लिए बाकायदा पूरे स्थान वहाँ पर मिले, जगह वहाँ पर मिले और साथ ही साथ उनके लिए हेलीकॉप्टर टिकट बुकिंग में भी प्रायोरिटी जो है वो रहे। यानी कि अगर कोई व्यक्ति अपनी शादी वहाँ पर करना चाहता है, भवन के समीप करना चाहता है, तो उसके परिवार के कम से कम 25 लोगों को जो है वो भवन में बेहतर सुविधाएं मिले, वहाँ पर रुकने के लिए जगह मिले, उन्हें रूम्स वहाँ पर मिले और साथ ही साथ हेलीकॉप्टर बुकिंग में भी उन्हें प्रायोरिटी दी जाए ताकि उन्हें अगर जिस तारीख पर उनकी शादी है तो उन्हें वहाँ उस तारीख पर पहुँचने में कोई विलंब ना हो, कोई परेशानी ना हो। साथ ही साथ उन्होंने ये भी लिखा है कि जो बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री है उसे भी मोटिवेट किया जाए ताकि वो भवन के पास आकर शूटिंग करें और इससे ना ही रियासी का, ना कि माता वैष्णो देवी के धाम का, बल्कि पूरे जम्मू कश्मीर का एक इकोनॉमिक आप कहें कि विकास होगा। क्योंकि जाहिर सी बात है अगर फिल्म इंडस्ट्री वहाँ पर शूट करेगी तो इकोनॉमिकली रेवेन्यू जनरेट होगा, विख्यात होगा जम्मू कश्मीर, माता रानी का भवन जो है उसकी ख्याति और बढ़ेगी। और साथ ही साथ अगर कोई व्यक्ति भवन के समीप अपनी शादी करना चाहता है तो जाहिर सी बात है इससे भी रेवेन्यू जनरेट होगा, श्राइन बोर्ड का भी होगा। क्योंकि अगर कोई व्यक्ति ये 2 या 3 दिन के लिए वहाँ पर रुकता है और रूम बुकिंग उसकी होती है, बाकी की चीज़ें वहाँ पर होती हैं, हेलीकॉप्टर्स की बुकिंग होती है, तो इन सब से जो है ये का जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो रियासी की होगी, वो माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड की होगी, माता वैष्णो देवी की धाम की और विख्याति होगी और जम्मू कश्मीर जो है उसकी भी कहीं ना कहीं इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो इससे और रफ्तार पकड़ेगी।
करोड़ के करीब लोग हर वर्ष आते हैं।
मैं एक ट्रेंड देख रहा था कि कटरा में कुछ लोग अब डेस्टिनेशन वेडिंग के लिए भी आते हैं। तो मैंने सीईओ साहब को ये रिक्वेस्ट की है कि जो लोग डेस्टिनेशन वेडिंग करने आते हैं and to promote Katra as a destination for marriages of girls and boys, क्या हम कुछ ऐसा कर सकते हैं जिसमें लड़की और लड़का, उनका जो इमीडिएट फर्स्ट फैमिली है, उनको प्रायोरिटी पे दर्शन, हेलीकॉप्टर की टिकट, जो एक लोगों की मंशा रहती है, 10 से 20 लोग। एक और सजेशन मैंने उनको रिक्वेस्ट की है कि अगर जो लोग शादी पूरी की पूरी कटरा में करें, तो क्या श्राइन बोर्ड अपनी जो यज्ञशाला उन्होंने नई बनाई है और बड़ी खूबसूरत यज्ञशाला बनाई है, उसमें फेरे पड़ें, 25 से 30 लोगों की कैपिंग हो, लोग आएँ, शादी पूरी की पूरी कटरा में हो, ऊपर जब वो फेरों के लिए जाएं भवन में तो फेरे करके दर्शन करके फिर वापस आ जाएं। इससे होगा क्या, मुझे ये लगता है कि अगर श्राइन बोर्ड की तरफ से ये बढ़ावा होता है तो खूब लोग जो हैं वो ज़्यादा कटरा को सेलेक्ट करेंगे as a destination for wedding of their children.
हालांकि मैं आपको बता दूं कि जो सीईओ श्राइन बोर्ड है अंशुल गर्ग, उन्होंने डीसी रियासी को ये बताया है कि मौजूदा समय में भी श्राइन बोर्ड के पास जो फिल्म पॉलिसी है वो मौजूद है, यानी कि अगर कोई प्रोड्यूसर या डायरेक्टर आकर जो है वो भवन के पास शूटिंग करना चाहता है तो उसके लिए फिल्म पॉलिसी पहले से ही मौजूद है और यदि किसी को शूटिंग में कोई परेशानी आती है तो वो श्राइन बोर्ड से संपर्क कर सकता है, उसकी उस परेशानी का निवारण किया जाएगा। और आप जानते भी हैं कि इससे पहले कई बार कई भजनों की या कई फिल्मों में जो है वो माता रानी के भवन के पास के दृश्य दिखाए गए हैं, यानी कि वहां पर शूटिंग हुई है। हालांकि मौजूदा समय में ये ट्रेंड अब कम हो गया है, वहां पर ज़्यादा शूटिंग्स नहीं हो रही हैं। इसीलिए डीसी रियासी विशेषपाल महाजन ने सीईओ श्राइन बोर्ड अंशुल गर्ग को ये खत लिखकर कहा कि आप और बेहतर सुविधाएं उपलब्ध करवाएं ताकि जो बाहर के प्रोड्यूसर डायरेक्टर हैं वो यहाँ पर आकर शूट करें। लेकिन जो अलग बात उन्होंने कही और एक अनोखी बात उन्होंने उनके सामने प्रस्ताव रखा, वो यही था कि अगर कोई व्यक्ति अपनी शादी जो है वो माता के भवन में आकर करना चाहता है, यानी कि जो रस्में शादी की हैं वो वहां पर आकर संपन्न करना चाहता है, अगर किसी की श्रद्धा माता में इस प्रकार की है कि वो चाहता है कि अपने वैवाहिक जीवन की शुरुआत जो है वो माता के भवन से की जाए और रस्में भी वहीं पर संपन्न की जाए, तो ये मौका माता के भक्तों को जरूर मिलना चाहिए। और इसके लिए श्राइन बोर्ड को एक कदम आगे बढ़ाते हुए उनकी सुविधाओं को वहां पर सुचारू करना चाहिए ताकि लोग जो है वो प्रोत्साहित हो और माता के भवन में आकर अपनी जो शादी की रस्में हैं वो संपन्न करें, वहां पर जो यज्ञशाला है वहां पर शादी की रस्में संपन्न करें और उनके 20 या 25 जो मेहमान होंगे उनके ठहरने के लिए वहाँ पर व्यापक व्यवस्थाएं हों, उनके भोजन की व्यवस्थाएं हों और उन्हें हेलीकॉप्टर की जो टिकट है वो मिलने में आसानी हो, उसमें उन्हें प्रायोरिटी जो है, जो प्राथमिकता है वो दी जाए, ताकि वो जब हेलीकॉप्टर की टिकट जिस तारीख की उन्हें टिकट चाहिए हो शादी के लिए, शादी की रस्मों के लिए, तो उन्हें टिकट आसानी से मिल जाए और वो आके रस्में वहाँ पर संपन्न करें। हालांकि सीईओ श्राइन बोर्ड ने उन्हें कहा है कि उनके इस मसले को जो है ये पॉलिसी मैटर में उठाया जाएगा और उसके बाद ही इस पर अंतिम निर्णय लिया जाएगा कि क्या श्राइन बोर्ड इस चीज़ की अनुमति देता है या फिर नहीं देता है। लेकिन एक बहुत अच्छा प्रस्ताव जो है वो डीसी रियासी ने जो है वो सीईओ श्राइन बोर्ड के समक्ष रखा है और हमें उम्मीद है कि ये प्रस्ताव ज़रूर पारित होगा और इसके बाद माता के भक्तों को जो है वो अपना जो शादी है, जो शादी की रस्में हैं, वो माता के भवन में ही संपन्न करने का सुनहरा अवसर मिलेगा। तो आप लोग क्या चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में जाकर अपनी राय ज़रूर रखें कि क्या ये प्रस्ताव जो है ये पारित होना चाहिए, ये प्रस्ताव मंजूर होना चाहिए।